Taliban और अमेरिका के बीच शांति समझौते के कुछ ही घंटे बाद अफगानिस्तान की शांति भंग हो गई। तालिबान के लड़ाकों ने अफगानी सेना के कई अड्डों पर हमले किए और कई लोगों को मौत के घाट उतार दिया। हैरानी इस बात की है कि तालिबान ने ये हमले डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत के बाद किया है। मतलब साफ है कि तालिबान ने शांति समझौते का साफ साफ उल्लंघन किया है। क्या है पूरा मामला, देखिए इस रिपोर्ट में।
अफगानिस्तान में तालिबान ने अफगानी सेना के अड्डों पर 34 प्रांतों में से 16 पर 33 हमले किए। इन हमलों में 6 नागरिक मारे गए हैं और 14 घायल हुए हैं। ये हमला इसलिए हुआ है क्योंकि अमेरिका और तालिबान के बीच हुए शांति समझौते में ये प्रावधान है कि तालिबान अपने कब्जे से 1000 अफगानी सैनिकों को रिहा करेंगे और अफगानिस्तान सरकार 5000 तालिबानी कैदियों को रिहा करेगी। लेकिन अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी का मानना है कि तालिबान कैदियों को छोड़ने का वादा अफगानिस्तान की सरकार ने नहीं किया है, इसलिए ये मामला बिगड़ गया। कैदियों की अदला बदली को लेकर हुए विवाद से अब ये सवाल उठने लगा है कि ये समझौता आगे जारी रहेगा या नहीं। राष्ट्रपति अशरफ गनी के इस घोषणा से तालिबान नाराज हो गए, जिसके बाद खोस्त में धमाका भी हुआ। दरअसल तालिबान अफगानिस्तान सरकार से अपने लड़ाकों की हर हाल में रिहाई चाहता है। इसके लिए तालिबान अमेरिका और अफगानिस्तान सरकार पर दबाव बना रहा है। तालिबान का कहना है कि कैदियों की रिहाई के बिना कोई शांति वार्ता नहीं होगी। तालिबान चाहता है कि अशरफ गनी सरकार 10 मार्च तक 5000 तालिबान लड़ाकों को रिहा कर दे, जिसके बाद अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी ने तालिबान कैदियों की रिहाई के लिए एक बड़ी शर्त रख दी कि अगर वह अपने कैदियों की रिहाई चाहता है तो अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान के साथ अपने सारे रिश्ते खत्म करने होंगे। हालांकि अशरफ गनी का कहना है कि अफगानिस्तान तालिबान अमेरिका से शांति समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद आतंकवाद को सही नहीं ठहरा सकता है। अशरफ गनी यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान लंबे वक्त से तालिबान को संरक्षण दे रहा है और तालिबान पर अपने इसी प्रभाव का इस्तेमाल पाकिस्तान हमेशा भारत के खिलाफ करता रहा है। तालिबान के हमले के बाद से पाकिस्तान की स्थिति भी खराब हो गई है, इसलिए पाकिस्तान विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी अफगानिस्तान से मिन्नतें कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान की सरकार कैदियों की अदला बदली की शर्त को छोड़ दे और अमेरिका तालिबान के शांति समझौते को कायम रहने दे। तालिबान के हमले के बाद अफगानिस्तान की शांति बहाली में अमेरिका तालिबान समझौता कितना कारगर साबित होगा, ये तो समय बताएगा, क्योंकि आसार ऐसे दिख रहे हैं कि तालिबान और अफगानिस्तान की सरकार के बीच फिर से हिंसा भड़क उठेगी। अमेरिका अफगानिस्तान से बाहर जाना चाहता है। यही वजह है कि तालिबान के साथ हुए समझौते के तहत अमेरिका ने अगले 140 दिनों में अपने सैनिकों की संख्या 14,000 से घटाकर 4,600 करने और 14 माह में अफगानिस्तान के सभी सैनिक वापस बुला लेने की घोषणा की है।
अमेरिका में चुनाव है। डोनाल्ड ट्रंप ने पिछली बार ये वादा किया था कि वो अमेरिकी सैनिकों को वापस लाएंगे। ये वादा उन्हें पूरा करना है। उनकी चिंता अफगानिस्तान में शांति नहीं, अमेरिका में चुनाव जीतना है। इस समझौते को दूसरा अहम किरदार पाकिस्तान है, जो अपने वादे को पूरा नहीं कर सका। यही वजह है कि 2 दिनों में ही अमेरिका तालिबान समझौता खत्म हो गया। ऐसी ही खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।